गड़वा, पलामू और लाते हार जीला की ताजा तरीन खबरों के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बेल आइकन को दबाएं 12 नवंबर को आयोध्या राम मंदिर मुद्धि पर सुप्रीम कोट के फैसले के बाद होने वाले किसी भी अप्रियव घटना से बचने के लिए SD.PO. अजित कुमार की द्वारा शान्ती समेधी की बैठक मंगलवार को नगर उन्टारी थाना परिसर में किया गया जिसमें बंशी इधर नगर के सम्मानित प्रबुद्ध सहित सभी समुदाई के लोगों ने हिसा लिया उपस्थित सभी लोगों ने अपने हिस्से की जिम्मेवारी लेते वे प्रशासन को आश्वस्त किया कि ऐसी घटना कभी बंशी इधर नगर में नहीं हुआ है ना ही ऐसा होने दिया जाएगा जल्द ही पदभार ग्रहन किये सभी उपस्थित लोगों से परिचे लिया और सभी को आश्वस्त किया कि पुलिस हमीशा आपके साथ है हम अपनी बेहितर सेवा देने के लिए हमीशा ततपर है और बंशीधर नगर के लोगों से सहयोग अपेक्षित है शांती समेधी की बैठक में इंस्पेक्टर रामोद कुमार सिंग, पूर्व प्रभारी पंकश तिवारी, नगर पंचायत अधक्ष विजा लक्ष्मी, उपाध्यक्ष लता देवी, पूर्व सदर सलाहुदीन खान, वर्तमन सदर कलाम खान, बीस सूत्रे प्रकंट, अधक् गुप्ता, विनीत कुमार शरद, समाज सेवी उजारी प्रासाद, पपु खान, रविरंजन चौबे, आनद प्रकाश मिश्र, सलीम खान, तसलीम खान, मुखिया मुस्ताग, एहमद सहिद बड़ी संख्या में गण माय लोगों पस्थे थे आज के सांती समित्य की मीटिंग हुई थाने में, चुकि मेरे ज्वाइनिक करने बाद यहां कि इतने संभानित लोग हैं, उनका सहयोग बहुत राष्चिक होता है, हम लोग के अपने परसासनी करूप में, हम लोग को काफी सहयोग मिलता है, हम लोग अपने कांग को नहीं से कर पाते हैं, लोगों से मिलें, लोगों के भी संभाद टाइम किया, लोगों से उनके विचार पुछे, हमने लोगों से बात रखी कि किसी भी से पर, किसी बात को लेकर, अगर हमने किसी तरह का विचार मन में आता है, तो किसी भाव को आप गलत रुप में सामने न किसी भी बात को लेके उसका दुस्परचाव न करें कोई दुस्परचाव ने किया जा किसी बात को लेके हम लोग को अपने कानुन बेवस्था में विश्वास बनाया रखना चाहिए किसी बात को भी कानुन के रुप से रखना चाहिए कानुन को अपने हाथ में नहीं लेना चाहिए ताकि हमारा समाज, हमारा मन्दल, हमारा देश आगे बढ़ें अल्वाएं गड़वा, पलामु और लाते हार जीला की ताजा तरीन खबरों के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बेल आइकन को दबाएं